नमस्कार, Jcert के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज की कक्षा में हम वर्ग पाँच के गणित के पाठ पैटर्न के बारे में जानेंगे। इससे पूर्व की कक्षा में हमने पैटर्न की शुरुआती समझ विकसित किया था। आज उसी के से आगे चलेंगे और कुछ आगे के पैटर्न के बारे में सीखेंगे। आइए इस पैटर्न को देखते हैं। एक गुना एक बराबर एक हो गए। ग्यारह गुना ग्यारह तो यहाँ हो रहा है एक दो एक। अब तीन बार एक है तो वहाँ एक दो तीन दो एक, तो और इसके बाद वाले में एक चार बार आया है तो यह एक दो तीन चार तक जाता है और फिर से वो एक एक घटता जाता है, तीन दो एक। अगली बार एक पांच बार है तो यह कहां तक जाएगा, एक दो तीन चार पांच, फिर घटना शुरू होगा चार तीन दो एक, तो यहां हो गए एक दो तीन चार पांच चार तीन दो एक। इसके अगली बार आप देख रहे हैं तो एक छह बार है तो इसमें कहां तक जाएगा, छह तक जाएगा और फिर वो एक तक आ जाएगा। तो यहां पर हो जाएगा एक दो तीन चार पांच छह, पांच चार तीन दो एक। अब इस पैटर्न को देख रहे हैं, यहां पांच गुना पांच बराबर पच्चीस हुए। दूसरी पंक्ति में पचपन गुने पांच बराबर दो सात पांच। तीसरी पंक्ति में पांच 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 गुना पांच बराबर हो गए दो सात सात पांच। हम यहां देख रहे हैं कि अगर दो बार पांच आते हैं तो बीच में सात एक बार आ रहा है, तीन बार पांच है तो बीच में सात दो बार आ रहा है। तो जो अगली पंक्ति में है पांच चार बार है तो आ, सात बीच में जो है वो कितनी बार आएगी, तीन बार आएगी। तो ये हो जाएगा आ, दो सात सात पांच। फिर इसके अगली पंक्ति में पांच पांच बार है, तो आ, यहां सात कितनी बार आएगा, बीच वाला चार बार आएगा, तो हो जाएगा दो सात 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 पांच। इसकी अगली पंक्ति में हम देखेंगे कि पांच छह बार आया है, तो यहां पर बीच में सात आएंगे पांच बार, तो जो संख्या होगी वो होगा दो सात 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 पांच। अब इस पैटर्न को हम देखते हैं। यहां लगातार विषम संख्याओं का जोड़ है। पहला है एक जोड़ तीन, तो ये दो लगातार विषम संख्याओं का जोड़ है, इसलिए ये हो गया दो गुना दो बराबर चार। दूसरे में है तीन लगातार विषम संख्याओं का जोड़, एक जोड़ तीन जोड़ पांच, तो ये हो गया तीन गुना तीन बराबर नौ। तीसरे में चार विषम संख्याओं का, लगातार विषम संख्याओं का जोड़ है, तो ये चार गुना चार बराबर सोलह। इस पैटर्न पर जब हम आगे बढ़ते हैं तो अगला है पांच लगातार विषम संख्याओं का जोड़, तो ये होना चाहिए पांच गुना पांच बराबर पच्चीस। और इसके अगले में है छह लगातार विषम संख्याओं का जोड़, तो ये होगा छह गुना छह बराबर छत्तीस। अगला प्रश्न है लगातार दस विषम संख्याओं का जोड़, तो हम पैटर्न देख रहे हैं उसके अनुसार होगा दस गुना दस बराबर एक सौ। और लगातार पंद्रह विषम संख्याओं का जोड़ बराबर पंद्रह गुने पंद्रह बराबर दो सौ पच्चीस। अब इस पैटर्न को हम समझने की कोशिश करते हैं। यहां लगातार सम संख्याओं का योग है, तो दो सम संख्याओं का योग बराबर है दो गुना तीन बराबर छह। तीन सम संख्याओं का जोड़ है तीन गुना चार बराबर बारह। चार सम संख्याओं का जोड़ है चार गुना पांच बराबर बीस। अगर इस पैटर्न पर हम आगे चलते हैं तो पांच सम संख्याओं का जोड़ होगा पांच गुना छह बराबर तीस, और छह सम संख्याओं का जोड़ होगा छह गुना सात बराबर बयालीस।
आज की कक्षा में हमने पैटर्न की कुछ समझ विकसित की, कुछ संख्याओं के पैटर्न के बारे में जाना। अगली कक्षा में हम जादुई तिकोने और जादुई वर्ग के बारे में जानेंगे। आज जो पैटर्न हमने सीखा, आशा है यह आपको समझ में आ गया होगा। आपके पुस्तक में अगर इससे संबंधित और भी पैटर्न है तो उस पैटर्न को आप खुद से सीखने की कोशिश करें। धन्यवाद।